तो इस वीडियो में आर हम बात करने वाले हैं सारी चीजें MC के बारे में MC के बाद में हमें क्या salary package मिलता है क्या हमें 8 लाग, 10 लाग, 16 लाग, 40 लाग ऐसे packages मिल सकते हैं, कैसे मिल सकते हैं, MC करने का सही तरीका कौन सा है, top colleges कौन से हैं सब मैं इस वीडियो में बताने वाला हूं, सारी चीजें खोल के रखेंगे, subjects, eligibility criteria, कौन सा entrance test होता है, सब चीजें all about MCA in this video तो है guys, my name is Tushar Badiwal and you watching Tushar Badiwal YouTube channel और आज इस वीडियो में आर विकर देरी आ जाते हैं, MCA क्या होता है, तो MCA होता है, Masters of Computer Application, generally BCA वाले इसको करते हैं, उसके बाद में, जो BSCIT वाले होते हैं, वो भी करते हैं, PCOM वाले भी हाँ पर MCA को करते हैं, क्योंकि उनका एकदम से coding में interest आ जाता है, उसके बाद में मैंने ऐसा भी देखा, BSCIT वाले जो मेडिक, मेडिकल वाले भी होते हैं, और BSC वाले जो बच्चे होते हैं, ठीक है, BSC वाले और मेडिकल वाले भी, तो ये भी एकदम से MCA को करना आ जाते है, Mass Bachelors के बाद में, इनका एकदम से interest आ जाता है, coding में, क्योंकि यहाँ पर पैस है, और jobs काफी सारी है, ठीक है, पर मैं यह कहूंगा, in 2020, competition भी बहुत है, अगर आपको एक अच्छी job लेनी है, तो compete आपको करना पड़ेगा, आपकी skills को एक अच्छे level तक ले जाना पड़ेगा, तो कैसे हो सकता है ये चीज, ठीक है, तो MC करने का यार, सही तरीका होता है, कि आप किसी एक अच्छे college से करो, ठीक है, तो ये चीज पर मैं आऊंगा, पहले हम बात कर लेते हैं, एक, इसमें eligibility criteria क्या रहता है, MC के लिए, eligibility criteria इसमें ये रहता है, कि आप bachelor's degree में, कोई सी भी bachelor's degree हो, उसमें आपके 60% marks होने चाहिए, और ये मैं बात कर रहा हूँ, टॉप MC होता है, इसके लिए, जो top colleges होती है, उसमें आती है एक NIT, जैसे 12th के बाद जो बच्चे होते हैं, उनको B.T. करना होता है, तो वो क्या करते है, IIT करते हैं, ठीक है, तो वैसे ही, जो bachelor's, हम BC वाले होते हैं, उनके लिए, जब हमें कोई अच्छे से, हमें master's करना है, MC है, उसके लिए, जो top colleges है, और वो है NIT, ठीक है, वो है NIT, ठीक है, और वहाँ से आप MC करोगे, तो पहाँ पर आपको package अच्छा मिलता है, और MC करने का एक सही तरीका भी वही है, ठीक है, तो subject 60% मैं आपको बताई दिया, अगर in case अगर आप SCST से belong करते हैं, तो फिर आप 55% में में भी आपका काम हो जाएगा, NIT में, ठीक है, और बाकी आप हर एक particular college का criteria अलग होता है, आप जैसे छोटी colleges में जाओगे, या फिर B में जाओ, यह बिल्कुल मैं A grade top colleges की बात कर रहा हूँ, जो सबसे top India की colleges है, B grade में जाओगे, 55 मिलेगा, उससे नीचे जाओगे, 50 मिलेग ठीक है, तो duration यहाँ पर, इसका, अभी 3 July को एक notification आ गया था, 3 July को, और MCE को अब 2 साल का कर दिया है, और अब यह 2 साल का है, पहले यह NIT में 3 साल का था, पर बाकी दूसरी colleges थी, जिसने BC कर रहा है, वो 2 साल में भी MCE कर सकता था, पर अब, और बाकी जिसने BC कर रहा है, वो 3 पर जो NIT थी, वो NIT अलाओ नहीं करती थी, NIT क्या बोलती थी, भले ही आपने BC कर रहा हो, भले ही आपने BC कर रहा हो, पर आपको 3 साल का MC करना पड़ेगा, यह NIT बोलती है, ठीक है, तो 3 July को यहाँ नोटिफिकेशन आ गया था, कि जित्ती भी AICT ही approved universities हैं, उनमें MC को अब यहाँ पर 2 साल का है, ठीक है, तो MC अब 2 साल का है, सारे बच्चों के लिए, कोई सी भी ब्रांच, कोई सी भी bachelor's degree आपके पास को, MC अब 2 साल का है, ठीक है, और जो NIT है, यह चीज हो तो गईती है, 3 July को, पर 25 अगस को NIT ने अपनी official website पर यह डाल दिया, कि अभी जो 2020 का बै application आया था, कि MC अब 20 के लिए 3 साल का है, तो जो भी यार 2021-22 में करने वाला है, उनके लिए मैं यह बोल सकता हूं कि 2 साल का होने वाला है, और 2 साल का ही होगा, पर इस साल के लिए अभी तक, 25 अगस तक की मैं update यहाँ पर दे रहा हूं, इसके आगे कुछ हुआ, तो फिर मैं तो 2 साल 4 सेमिस्टर में आपके बटेंगे, लास्ट वाला सेमिस्टर में आपका प्रोजेक्ट होगा, ठीक है, उसमें आपको प्रोजेक्ट होगा, अपकी कम्पनी आएगी, 4th सेमिस्टर, 2nd year के लास्ट में, उससे पहले आपको कुछ advanced चीज़ें आपको पढ़ाई जाए इन सब चीज़ों के नेटवर्क के बारे में पढ़ोगे, और 4th सेमिस्टर में आपको प्रोजेक्ट होगा, और कम्पनी आएगी प्लेस्मेंट के लिए, तो वो चीज़ पूरा प्लेस्मेंट की तियारी और आपका प्रोजेक्ट रहने वाला है, यह होगा, अब यह बात क इन सबस्क्राइं कर सकते हैं, एक बेक कर सकते हैं, ठीक है, तो एक फुल स्टेग डवलपर जिसको front end, back end और data waysav आता है, ठीक है, वो. तो 4 job option यह लोगाए, पांच वाफ बिजनस एनलिस्ट कर सकते हो, बिजनस एनलिस्ट की जॉब मिल सकती है, आपको ठोड़ा सा experience, आप EM administrator की job कर सकते हो, software developer की job कर सकते हो, software engineer की job कर सकते हो और बड़ी-बड़ी आप companies में भी hire कर सकते हो तो बात करते हैं हमारे top recruiters कौन होते हैं तो यहाँ पर top recruiters में हमारे Infosys आ जाती है, TechMendra आ जाती है, Amazon आ जाता है ठीक है, Google में भी आप जा सकते हो पर यह सब चीज़ें जो company आती है, आती है top colleges NIT में और इसका अगला वीडियो में बनाने वाला हूँ, जिसमें मैं top 10 और top 5 या भी जो भी top colleges होंगी, जिसमें हम वहाँ से MC करें तो अच्छा रहेगा इसका अगला वाला वीडियो वही होने वाला है, so make sure you subscribe this channel ठीक है, बहुत content आने वाला है इसमें, तो मैं वो भी जो भी चीज होगा आपको यहाँ पर notify कर दूँगा पर हर किसी को यहाँ पर admission नहीं मिलता NIT में, उसके लिए आपको एक paper देना होता है medical में need का करना होता है, वैसे ही, अगर हमें MCE में जाना है, तो हमें NIMSET का paper clear करना होगा जिस basis पे हमें उन top NIT और कुछ top colleges में admission मिलेगा, एक JNU भी हमारी top colleges में आती है ठीक है, तो JNU का अलग paper होता है, वो NIMSET के basis पे नहीं लेता, वो इनके अलग video में top colleges वाली में डाल दूँगा पर यह मान लो, NIMSET से आपको top colleges में admission मिल जाएगा, जित्ती भी NIT है, सरकारी है, ठीक है सरकारी NIT, उन सारी colleges में आपको NIMSET के तुरूई paper मिलेगा ठीक है, और एक NIMSET के उपर भी मैं एक proper video बता दूँगा, NIMSET का exam कैसे देते हैं, ठीक है क्या कितने बच्चे उस NIMSET में बैठते हैं, और कितने बच्चे हमाँ पर select होते हैं, NITS में उसका भी एक अलग video यहाँ पर हम डाल देंगे, अभी फिर ये video बढ़ा हो जागा, अभी मैं इसको NIMSET के बारे में एक अलग video, college reviews के बारे में एक college, top colleges के बारे में एक अलग video आ जाएगा, तो subscribe करके रख लेना channel, तो अब बात करते हैं हमारी salary के बारे में 27,00,000 तक भी जाता है, ठीक है, पर यह 27,00,000 है, यह in hand थोड़ा सा कम मिलता है, तो एक video में बाद न कभी यह भी बनाऊगा, कि इसकी reality के है 27,00,000 को हम 12 से divide कर दें, ठीक है, 27 को 12 से कर रहा है, तो 2,500,000 को हम महीने के कमार, ऐसा नहीं होता भाई, ठीक है, इसमें companies के share भी मि प्लेला है, और average package में भी कैसे निकलता है, average package में निकलता है, जो top आ गया है, जैसे 47, latest 90,000 अ kindness, एक बच्चे को 40 मिला, एक को 10 मिला, एक को 20 मिला, ठीक है, तो लगबग उसका average निकलता है और फिर वो एक average package होता है, सबसे बढ़िया अकर आपको judge करना है तो यार आप देख भी बच्चे है 50% से ज्यादा बच्चों को कितना पैकेज मिला ठीक है वो होता है मेडियन कि क्लास की आधी पूरी आधी क्लास को इतना पैकेज मिला तो वो लगबग एनाइटी चो टॉप एनाइटी ट्रिची एमसी करने के लिए सबसे फस्ट नंबर पर चोखा ले जब वह है एनाइटी ट्रिची मैं उसका भी आपको बता देता हूं बाकी फिर में बाद में बताऊंगा तो एनाइटी ट्रिची का जो मीडियन पैकेज है वो है आठ लाक रूप है ठीक है अब उसमें से इन हैंट थोड़ा सा हमें कम मिलता है पर आठ लाक रूप आप देख सकते ह है आप तो आप उसका मीडियन पैकेज देखो आवेज देको हाइस मत मैं बोलूगा वापस फिट से और हाईस मत देखो क्योंकि हाइस्ट यार एक दो बच्चे का होता है ठीक है इतने सारे बच्चों में से एक बच्चे ने निकाल जया ठीक है तो उस उस बैसे पर हम क्यो उस college से उत्ता निकाल पा रहे हैं तो उस चीज को हम को देखना होगा पहले उसको analyze करेंगे हमें पहले तो best तरीका median package देखो जो कि 8 lakh रूप है something ही रहता है 6 lakh से 8 lakh 6 lakh से 8 तो यहीं यहाँ पर एक MC graduate राट यह भी मैं top colleges की बात कर रहा हूँ अगर मैं बात करूँ normal colleges की ठीक है तो वो BCA वालों के बरावर रहता है BCA वालों की मैंने बापको वालायती 10,000 से लेके 25,000 in case जादा skills हैं तो 30,000 as a fresher मैं बात कर रहा हूँ experience के साथ यह बढ़ेगा तो यह BCA की salary होती है यही MC की होती है कोई फरक नहीं बढ़ता है आपके वास एक master's degree यह बाद depend क्या करता है आप कौन सी college से कर रहे हो ठीक है तो बाकी और वीडियो आने वाला attention मतलो तो तब तक के लिए चलते हैं सब्सक्राइब कर देना चैनल को इस तुशार बडिवाल signing off